Hello friends, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग, बताइएगा ज़रूर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। आज की जो हमारी वीडियो है वो आर्मपिट वैक्सिंग या आर्मपिट शेविंग से रिलेटेड नहीं है। अगर आपके आर्मपिट में काफ़ी हद तक ब्लैकनेस है और काफ़ी टैनिंग है तो आप उसे कैसे रिमूव कर सकते हैं, यानी टैनिंग को कैसे कम कर सकते हैं। अगर आपके हैंड्स में काफ़ी टैनिंग है तो कैसे उसे ठीक कर सकते हैं, तो उसके लिए आज हम आपके वो बताएंगे कैसे करें टैनिंग रिमूव। जो भी प्रोडक्ट यूज़ किया आपको सामने स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। हमने यूज़ किया है बायोफ्रेश का क्लींजर, रोज़ वाटर और मिल्क पाउडर लिया है, सूखा दूध कहते हैं जिसे, ड्राई मिल्क, और लिया है वेला का ब्लोंडर, और साथ में हमने यूज़ किया है डेवलपर जो कि शॉर्ट्सकॉफ कंपनी का है, ट्वेंटी वॉल्यूम। अगर आपके पास टेन वॉल्यूम हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। यह प्रोडक्ट हमने यूज़ करने हैं इस टैनिंग को रिमूव करने के लिए, जो हम करेंगे neck tanning remove, hands tanning and under arms tanning. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। सबसे पहले हम क्लाइंट को क्लीजिंग कर लेंगे, यानी कि कोई भी हम वर्क करते हैं तो उससे पहले हमें क्लीजिंग करना मस्ट है। विदाउट क्लीजिंग आप कोई भी वर्क करते हो तो आपको रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि सबसे पहले आप उस पार्ट को अच्छे से गीला कर लें, फिर क्लीजिंग मिल्क से अच्छे से मसाज दें या साथ ही साथ पानी भी यूज़ करते रहें ताकि जितनी भी डर्ट पॉल्यूशन स्किन में है, मिट्टी धूल सब निकल जाए। बहुत अच्छे तरीके से मैंने क्लीजिंग कर ली थी। उसके बाद वेट सूखे टावल से अच्छे से ड्राई कर लिया है। अब हमने जो प्रोडक्ट लिए हैं आपको दिखा रहे हैं और मिक्सिंग भी बता रहे हैं। सबसे पहले हमने लिया है एक चम्मच सूखा दूध और उसमें हमने डाला है एक चम्मच वेला का ब्लोंडर, यानी जितना दूध है उतना ही हमने वेला का ब्लोंडर डालना है और उसमें मिक्स करना है दो चम्मच आपने डेवलपर। अगर आपके क्लाइंट की स्किन ड्राई है तो ऐसे में आप एक विटामिन ई का कैप्सूल मिक्स कर लें ताकि स्किन में टैनिंग रिमूव होने के साथ साथ एक अच्छी सी शाइन भी आ जाए। और अच्छे से मिक्सिंग करने के बाद आपने उस बॉडी पार्ट पर पैक की तरह इसे लगा देना है। बहुत अच्छे तरीके से ब्रश से फैलाएं और क्लाइंट से यह भी पूछ लें कि उन्हें ईचिंग तो नहीं हो रही। वैसे मैंने पूछा था मेरे क्लाइंट से कि उन्हें ईचिंग तो नहीं हो रही, उन्हें बिल्कुल भी ईचिंग नहीं हो रही थी क्योंकि हमने इसमें विटामिन ई और आ, मिल्क पाउडर मिक्स किया है, तो हमें जो ब्लोंडर का साइड इफ़ेक्ट होना था वो बिल्कुल भी नहीं हो रहा था और बिल्कुल भी इनकी स्किन में ज़रा भी ईचिंग नहीं हो रही थी। बहुत अच्छे तरीके से आपने मिक्सिंग करके प्रोडक्ट को स्किन पे लगा देना है और उसके बाद आपने वेट करना है एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट्स। पंद्रह मिनट बाद आपने इस प्रोडक्ट को रिमूव कर देना है। आपने यह बीच में देख लेना है घुमाकर कि अच्छे तरीके से कि इनके सारे हेयर्स ब्लॉन्ड हुए ही नहीं, क्योंकि इन्होंने वैक्सिंग नहीं करवाई तो इनके काफ़ी लंबे लंबे हेयर्स थे, तो इसलिए वो भी चेक करना था कि हेयर्स ब्लॉन्ड हुए या नहीं, क्योंकि फिर काफ़ी हेयर्स रह जाते तो बुरे लगते, तो इसलिए हमने इस यह भी चेक किया था कि इनके हेयर्स ब्लॉन्ड हुए नहीं। बहुत अच्छे तरीके से प्रोडक्ट लगाने के बाद हमने छोड़ दिया था फिफ्टीन मिनट्स के बाद, और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसका क्या रिज़ल्ट रहा।
फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं। देखिए इनके जितने भी हेयर्स थे बिल्कुल ब्लॉन्ड हो चुके हैं और कितना अच्छा रिजल्ट आया है। बिल्कुल भी इनकी स्किन में टैनिंग नहीं रही और इन्हें वैक्स करवाने की भी नीड नहीं रही, जबकि इनके हेयर्स काफ़ी लॉन्ग थे, इन्हें वैक्सिंग की नीड थी, पर फिर भी इन्होंने बोला था मुझे वैक्स नहीं करवानी। तो देखिए बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा कि इनकी स्किन में कहीं हेयर्स थे या नहीं, कहीं टैनिंग भी थी कि नहीं। अगर आपकी स्किन में भी ओवर टैनिंग है, अगर आप कहीं बाहर जाते हो या फिर सन टैन हो गया है, तो आप इस प्रोडक्ट को यूज़ करके अपनी स्किन की टैनिंग रिमूव करवा सकते हो। और आपको इसको यूज़ करने के बाद बहुत अच्छे तरीके से कोल्ड क्रीम से मसाज ज़रूर करनी है ताकि स्किन में और अच्छा सा मॉइस्चर लॉक हो जाए। देखिए इनकी स्किन में जितनी भी टैनिंग थी बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो चुकी है। थोड़ा सा इनकी स्किन पे यहाँ पर एक बर्थ मार्क का निशान है, बस वही दिखाई दे रहा है। काफ़ी अच्छे तक काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है। बिल्कुल भी अगर हम कैमरे में तो इतना अच्छा कैच भी नहीं हो पा रहा था, रियल में देख रहे तो, तो बिल्कुल स्किन शाइन कर रही थी और बिल्कुल ग्लोसी लग रही थी। बिल्कुल ऐसा फील ही नहीं हो रहा था कि स्किन में कहीं हार्शनेस है या फिर बिल्कुल जैसे हम कहते हैं ना सॉफ्टनेस। देखिए इनकी दोनों हेयर्स में कितना, दोनों बाजू में कितना ज़्यादा डिफरेंस आ चुका है। और हमने बिल्कुल भी कोई ऐसा कैमरा या कुछ ऐसा रोशनी तेज़ करके नहीं किया, बिल्कुल जो ओरिजिनल है वैसे के वैसे शूट किया है। देखिए कितने अच्छे इनके हेयर्स कवर हो गए और कितनी लाइटनिंग आ, आ चुकी है। और सेकंड साइड जिस बाजू पे नहीं हुआ उसमें देखो आप कितना डिफरेंस है दोनों हैंड्स में भी और कितना डिफरेंस है दोनों आर्म्स में भी। अगर आपको भी कोई instant tanning remove remover product चाहिए तो यह बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा रिजल्ट है। उसके दो तीन दिन बाद भी इनकी स्किन पे इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ था, बिल्कुल स्किन इनकी शाइन कर रही थी। अगर आपको भी इस इस तरह का कोई प्रोडक्ट यूज़ करना है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें। अब आ गई है इनके अंडर आर्म्स की बारी। अब हम अंडर आर्म्स देख रहे हैं। सबसे पहले हमने अंडर आर्म्स को क्लीन किया है with cleansing milk. Cleansing milk से बहुत अच्छे तरीके से अंडर आर्म्स क्लीन करने के बाद हमने यूज़ किया है वही प्रोडक्ट, वही मिक्सचर जो हमने आपको बताया है, जो ब्लोंडर, डेवलपर और मिल्क और सूखा दूध होता है जो, और साथ में यूज़ किया था विटामिन ई का कैप्सूल। इस प्रोडक्ट को हमने बहुत अच्छे तरीके से दोनों साइड अंडर आर्म्स में भी लगा दिया है। पर पहले आपने ध्यान देना है कि क्लीजिंग ज़रूर करनी है, क्लीजिंग मस्ट है। देखिए इनके इस अंडर आर्म्स में कितनी ब्लैकिश है और आप इसका आफ्टर रिजल्ट देखोगे तो आप बिल्कुल चौंक जाओगे। बहुत अच्छा रिजल्ट आया था, इनकी स्किन में से बिल्कुल भी ब्लैकिश फील ही नहीं हो रही थी बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि इनके जो फर्स्ट साइड अंडर आर्म्स है वहाँ इतनी टैनिंग नहीं थी जितनी इस साइड थी। तो इस साइड काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया था। देखिए इनकी गर्दन में भी टैनिंग है, तो जो प्रोडक्ट बच गया था तो मैंने इनकी नेक में लगा दिया था ताकि प्रोडक्ट वेस्ट ना हो और अच्छा सा रिज़ल्ट भी आ जाए। थोड़ी सी लाइट की प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पर, कोई नहीं, प्रोडक्ट लगा रहे हैं। देखिए कैसे लगता है प्रोडक्ट। बहुत अच्छे तरीके से आपने प्रोडक्ट लगाना है और उसे घुमा दें फिंगर से, क्योंकि अगर थोड़ा सा टाइम हो जाता है तो वो फिंगर में जलन नहीं करेगा, तो आप उसे घुमा सकते हो ईज़िली। और अगर आपको फिंगर से घुमाने में दिक्कत होती है तो आप हाथों में ग्लव्स डाल लो या फिर ब्रश से ही बहुत अच्छे तरीके से घुमा लो, क्योंकि इसमें डेवलपर मिक्स होता है तो ये ज़्यादा थिक फॉर्म में नहीं होता। इसकी जो कंसिस्टेंसी वो होती है, तासीर होती है, वो थोड़ी पतली होती है, ज़्यादा ऐसा नहीं फील होता कि ये बिल्कुल सूखा सूखा सा है, वो चीज़ नहीं होती। देखो इसमें हम आपको दोनों साइड का रिज़ल्ट दिखाने वाले हैं। अंडर आर्म्स में क्या रिज़ल्ट आता है, आर्म्स में तो हम आपको रिज़ल्ट दिखा ही चुके हैं। अगर आपके अंडर आर्म्स में ब्लैकिश है तो आप इसे हंड्रेड परसेंट यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आने वाला है आपके अंडर आर्म्स में। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके अंडर आर्म्स क्लीन हो गया। और सेकंड साइड जहाँ इतना कालापन था उस साइड देखिए बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट आया है, कितना बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखाई दे रहा है। अगर आपको भी प्रॉब्लम है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इनके दो तीन दिन होने के बाद भी इनको इस जगह पर कोई प्रॉब्लम नहीं थी, इवन बिल्कुल स्किन सॉफ्ट और स्मूथ फील हो रही थी। इनको ऐसा लग ही नहीं रहा था कि इन्होंने कोई प्रोडक्ट यहाँ यूज़ भी करा था। देखिए कितनी ज़्यादा टैनिंग रिमूव हो चुकी है। आप बार बार पूछते हो कि अंडर आर्म्स की ब्लैकिश कैसे ठीक करें, डार्क को कैसे क्लीन करें, तो ये बेस्ट तरीका है अंडर आर्म्स को क्लीन करने का। अगर आप कोई हर्बल प्रोडक्ट जानना चाहते हो जिससे अंडर आर्म्स क्लीन हो जाए तो वो भी मैं आपको बता सकती हूँ। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके पूछिए, मैं आपके सारे क्वेश्चनों के जवाब देने की कोशिश करूँगी। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।